Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि मैं चाहती हूँ कि तुम मुझसे एक वादा करो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I want you to make me a promise. I want you to make me a promise, यानी मैं चाहती हूँ कि तुम मुझसे एक वादा करो। I want you to make me a promise, चाहे जो हो जाए, no matter what happens. No matter what happens यानी चाहे जो हो जाए, नो मैटर what happens, हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे। We will always be good friends. We will always be good friends यानी हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे। सो फ्रेंड, यहाँ पर इससे वादा ले रही है, कह रही है कि नो मैटर what happens, चाहे जो हो जाए, we will always be good friends, हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे। यहाँ पर ये किसी के बारे में बात कर रही है, कह रही है कि वो पुलिस वाले को देखते ही भाग गया। इसके लिए यूज़ करेंगे हम as soon as he saw a policeman he ran away. As soon as he saw a policeman he ran away, यानी वो पुलिस वाले को देखते ही भाग गया। As soon as he saw a policeman he ran away. तो इसकी बात सुनकर ये कह रही है कि उसने ज़रूर कुछ गलत किया होगा। He must have done something wrong. He must have done something wrong, यानी उसने ज़रूर कुछ गलत किया होगा। अगर वो पुलिस वाले को देख के भागा है तो ये कह रही है कि he must have done something wrong, उसने ज़रूर कुछ गलत किया होगा, नहीं तो वो ऐसा नहीं करता। Otherwise he wouldn't have done so. Otherwise he wouldn't have done so, नहीं तो वो ऐसा नहीं करता, वरना वो ऐसा नहीं करता। दोनों ही सिचुएशन हम बोलेंगे otherwise he wouldn't have done so. किसी पर आरोप लगाना बहुत आसान होता है। यहाँ पर ये कह रहा है कि it is too easy to accuse someone. It is too easy to accuse someone, यानी किसी पर आरोप लगाना बहुत आसान होता है। It's too easy to accuse someone. मैंने वैसा किया था क्योंकि मुझ पर वैसा करने को दबाव दिया गया था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I did that because, कह रहा है कि मैंने वैसा किया था, I did that because, मैंने वैसा किया था क्योंकि I was forced to do that, मुझ पर वैसा करने को दबाव दिया गया था, मैं मजबूर था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I was compelled. I was compelled यानी मैं मजबूर था। I was compelled. अपनी मजबूरी बता रहा है, कह रहा है कि अगर मैंने वैसा ना किया होता, if I hadn't done that, if I hadn't done that यानी अगर मैंने वैसा नहीं किया होता, if I hadn't done that तो वो मेरी लड़की को मार देता। He would have killed my daughter. He would have killed my daughter, तो वो मेरी लड़की को मार देता। He would have killed my daughter. मैं अपनी लड़की को हमेशा के लिए खो देता। I would have lost my daughter forever. I would have lost my daughter forever. So friend, काफ़ी यूजफुल सेंटेंस यूज हुए हैं, कंडीशनल सेंटेंस है, ध्यान से देखोगे तो समझ में आ जाएगा। ये यहाँ पर रीजन बता रहा है कि उसने ऐसा क्यों किया। कह रहा है कि if I hadn't done that, अगर मैं वैसा ना करता तो वो मेरी लड़की को मार देता। He would have killed my daughter. He would have killed my daughter, तो वो मेरी लड़की को मार देता, मैं अपनी लड़की को हमेशा के लिए खो देता। I would have lost my daughter forever.
अब तुम मुझे बताओ, now you tell me, now you tell me यानी अब तुम मुझे बताओ, now you tell me अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या करती। What would you do if you were in my place, what would you do if you were in my place यानी अब तुम मुझे बताओ अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या करती। Now you tell me what would you do, what would you do if you were in my place, अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या करती। आज मेरे साथ कुछ बहुत अच्छा हुआ, तो किससे बता रही है कि something really nice happen to me today, something really nice happen to me today यानी आज मेरे साथ कुछ बहुत अच्छा हुआ, something really nice happen to me today. यहाँ पर ये किससे कह रहा है कि मुझे ये कोट पसंद है, क्या मैं इसे पहन कर देख सकता हूँ। काफ़ी यूजफुल सेंटेंस है। तो हम इसे इस तरीके से बोलेंगे I like this coat, यानी मुझे ये कोट पसंद है, I like this coat, may I try it on. तो जब भी हम किसी कपड़े को कहते हैं कि क्या मैं इसे पहन के देख सकता हूँ, तो हम बोलेंगे may I try it on, क्या मैं इसे पहन के देख सकता हूँ। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि I like this coat, मुझे ये कोट पसंद है, may I try it on, क्या मैं इसे पहन कर देख सकता हूँ। तुम एक दिन में कितने घंटे काम करती हो। सो फ्रेंड ये काफ़ी यूजफुल सेंटेंस है। जब भी हम किसी से कम्युनिकेशन करते हैं ना, ज़्यादातर काम पर किसी ऐसी जगह, तो हम इस तरीके से अपने दोस्तों से किससे पूछ लेते हैं कि तुम एक दिन में कितने घंटे काम करते हो। तो इसे इंग्लिश में बोलेंगे how many hours a day do you work, how many hours a day do you work, यानी तुम एक दिन में कितने घंटे काम करती हो। यहाँ लड़की से पूछ रहा है कि how many hours a day do you work. मैंने आज टॉम के अलावा किसी से बात नहीं की। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I haven't talk to anyone but Tom today, I haven't talk to anyone but Tom today. So friend जब भी हम इस तरीके से बोलना हो, जैसे कि यहाँ पर ये बोल रहा है कि आज मैंने टॉम के अलावा किसी से बात नहीं की, तो हम बट का यूज़ करके इस सेंटेंस को बना सकते हैं I haven't talk to anyone but Tom today. आगे होगा यहाँ पर किसी लड़की के बारे में कह रहा है कि वैसे वो उस ड्रेस में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। इसे इंग्लिश में बोलेंगे by the way she look pretty in that dress, by the way she looked pretty in that dress, यानी वैसे वो उस ड्रेस में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी, by the way she looked pretty in that dress. तो इसके जवाब में कह रही है वो तो कुछ भी पहन ले खूबसूरत ही लगती है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे she looks pretty no matter what she wears, she looks pretty no matter what she wears. तो फ्रेंड इस तरीके से हम बोल देते हैं ना किसी के बारे में कि वो तो कुछ भी पहन ले खूबसूरत ही लगता है या लगती है। ऐसे यहाँ पर ही कह रही है कि वो तो कुछ भी पहन ले खूबसूरत ही लगती है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे she looks pretty no matter what she wears. मुझे पब्लिक में बोलने की आदत नहीं है। सो फ्रेंड यहाँ पर ये कहना चाह रही है कि मुझे लोगों के बीच में बोलने की आदत नहीं है, पब्लिक स्पीकिंग की आदत नहीं है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I am not use to speaking in public, I am not use to speaking in public, यानी मुझे पब्लिक में बोलने की आदत नहीं है, I am not use to speaking in public, इसलिए प्लीज़ इस काम के लिए किसी और को ढूंढ लो। That's why please find someone else for this job, that's why please find someone else for this job. तो इसे एक काम दिया गया था कि तुम्हें पब्लिक के बीच में बोलना है, तो कह रही है कि I am not use to speaking in public, मुझे पब्लिक में बोलने की आदत नहीं है, that's why इसीलिए please find someone else for this job, इस काम के लिए किसी और को ढूंढ लो। That's why please find someone else for this job, इसीलिए इस काम के लिए किसी और को ढूंढ लो।
मैं तो ये चाह कर भी नहीं कर सकती। I can't do it even if I want. I can't do it even if I want. कह रही है कि मैं तो ये चाह कर भी नहीं कर सकती। कह रही है कि I can't do it even if I want. मुझे यहाँ देखकर तुम खुश नहीं लग रही। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you don't seem happy to see me here. You don't seem happy to see me here, यानी मुझे यहाँ देखकर तुम खुश नहीं लग रही। You don't seem happy to see me here. तुम छोटी छोटी बातों पर गुस्सा क्यों हो जाते हो? इसे इंग्लिश में बोलेंगे why do you get angry over small things. Why do you get angry over small things, यानी तुम छोटी छोटी बातों पर गुस्सा क्यों हो जाते हो। Why do you get angry over small things. काश जो मैंने तुमसे करने को कहा था तुमने वो किया होता है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I wish you had done what I asked you to do. I wish you had done what I asked you to do, यानी काश जो मैंने तुमसे करने को कहा था वो तुमने किया होता। I wish you had done what I asked you to do. So friend, आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की वीडियोस बनाने की। सो फ्रेंड, अगर आप भी इसी तरीके से प्रैक्टिस करना चाहते हो, इंग्लिश को इंप्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियोज़ हम रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। सो फ्रेंड, अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो, आप इस तरीके से और भी वीडियोस, ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो तो लाइक ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching this video friends.